इन दिनों टीवी शोज में लीप और स्टाउर्स की एक्जिब का मानू जलजला साथ चक्वा हूँ खास तोर से स्टाउर प्लस के गुम है किसी के प्यार में शो में तो ज्यादा ही ये सब चीजे देखने को मिल रही है ये शोज ट्यार पी में बंपर का माल कर रहा है और शोज को टॉप पोजिशन पर बनाई रखने के लिए मेकर्स कहानी में तेजी से बदलाव भी कर रहे हैं हालगी में शोज की कहानी में 9 साल का लंबा नी पाया है लीब के बाद एक पर फिर से सई और विराद का मिलन हो गया जिसके बाद पता चला कि देव्यानी का करदार निभाने वाली मितानी नाग ने इस शोग को अल्विदा कह दिया चलो भई देव्यानी की एक्जिट की ख़वर से भी फान सुबर गई लिकन अब शोग की एक और एक्ट्रिस ने कर लिया है शोग से किनारा जी हां मीडिया रिपोर्ट की माने तो सीरियल गुम है किसी के प्यार में से जल ही एक और एक्ट्रिस का पत्ता साफ होने वाला है इंडिया फॉर्म की रिपोर्ट की माने तो कहानी में अब चाइल्ड आर्टिस्ट हिरावी त्रिवेदी नजर नहीं आएगी बता दे कि हिरावी त्रिवेदी शो में पुलकित और देव्यानी की बेटी हारनी का किरदार निभात्म है वही अब लीव के बाद हारनी का चहरा बदलने वाला है जीहां मेकर्स ने हारनी त्रिवेदी को रिप्लेश कर लिया है मेकर्स ने हार्वी की जगह शो में TV आक्प्रेस येशा हटसोरा को जबह दी है अब येशा सीरियल गुम है किसी के प्यार में की कहानी में यंग हरनी का रोल प्ले करने वाली है आपको बता दे कि येशा के आने से सीरियल की कहानी में कई बड़े बद्राव भी देखने को मिलेंगे बतादे कि सीरियल गुम है किसी के प्यार में की कहानी में सही और विराट का आमना सामना तो हो चुका है विराट जान चुका है कि सही जिन्दा है वहीं विराट अब अपने अतीर की वज़े से सही और विनायक को एक दूसरे से दूर रखने की कोशिश भी करेगा लेकिन अब देखना तो ये है कि येशा क्यान से कैसे कहानी में बड़ा ट्विस्ट आएगा ये देखना बाकरी में काफी दिल्चास होगा